वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूं जहाँ मैं।
लगातार जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Hello everyone, welcome to success ek jid। कई बार इंसान की लाइफ में ऐसी सिचुएशंस आती हैं जिसमें उसे ना चाहते हुए भी कुछ फैसले लेने पड़ते हैं। कुछ की ज़िंदगी में वो फैसले बाद में जाकर सुख देते हैं और कुछ की ज़िंदगी में दुख देते हैं। ऐसी ही सिचुएशन आई है एक RACING DRIVER हैं उनके लाइफ में, जिसके चलते उन्हें अपने RACING DRIVER की दुनिया को छोड़कर जो PORN STAR की दुनिया है उसकी तरफ अपना रुख करना पड़ा है। कौन है वो, क्यों उन्हें ऐसा करना पड़ा और क्या अब वो अपने फैसले से खुश हैं, आइए सब कुछ जानते हैं इसके बारे में। ऑस्ट्रेलिया की पूर्व सुपर कार ड्राइवर और रेसर, उन्होंने रेसिंग छोड़कर एडल्ट इंडस्ट्री यानी कि पोर्न की दुनिया की तरफ अपना रुख कर लिया है। अब वो रेसिंग के बजाय पोर्न इंडस्ट्री में काम करेंगी। अपने इस काम को लेकर वो कहती हैं कि इस काम से वो खुश भी हैं। जब उनसे पूछा गया कि आपने रेसिंग की दुनिया को छोड़कर इस दुनिया की तरफ आने का फैसला क्यों लिया, तो वो कहती हैं कि रेसिंग में पैसा नहीं था, गरीबी की हालत पैदा हो गई थी और अब एडल्ट इंडस्ट्री में उनके पास दाम, काम और नाम तीनों चीज़ हैं। इनका नाम है renee gracie, जो कि 25 साल की हैं। 25 साल के renee gracie ने सुपर कार रेसिंग में अपना करियर छोड़ के पोर्न इंडस्ट्री की तरफ आने का फैसला कर लिया है। पिछले हफ्ते उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा कि ये उनके जीवन का सबसे बेहतरीन फैसला था, यानी कि रेसिंग को छोड़कर पोर्न इंडस्ट्री की तरफ आने का फैसला। अब रेनी के इस फैसले को लेकर उनके पेरेंट्स, उनके घरवाले क्या इस फैसले में उनका साथ दे रहे हैं? तो रेनी कहती हैं कि उनके इस काम में उनके घरवाले उनका पूरा सपोर्ट कर रहे हैं। रेनी ने बताया कि उनके पापा को उन पर गर्व है, क्योंकि अब वो पूरे घर की आर्थिक रूप से मदद कर पा रही हैं। पहले वो रेसिंग से अपने परिवार की मदद नहीं कर पाती थी, लेकिन अब इस पोर्न इंडस्ट्री की दुनिया में आकर अपने परिवार की वो पूरी तरह से मदद कर पा रही हैं।
रेनी ने बताया कि पैसों की कमी की वजह से उन्हें मोटर स्पोर्ट छोड़ना पड़ा। रेसिंग की दुनिया में पैसे की तंगी थी, जिसके चलते उन्होंने रेसिंग की दुनिया को छोड़ दिया और ये फैसला लिया। रेनी ने बताया कि उन्होंने सुपर टू सीजन में सत्रह रेस में भाग लिया, सिर्फ एक रेस में बाहर हुई थी, बाकी सभी रेस में वो टॉप टेन फिनिशर्स में रही हैं। रेसी ने अपना रेसिंग करियर 2015 में शुरू किया था। तब उन्होंने Swiss driver Simone de Silvestro के साथ पार्टनरशिप की थी। ये हैं कुछ पोस्ट ट्विटर पर जो renee gracie को लेकर डाली गई हैं। रेनी कहती हैं कि मैंने रेसिंग छोड़ दी है, लेकिन रेनी दूसरी इंडस्ट्री में रेसिंग करने के लिए उतर चुकी हैं, यानी कि काम करने के लिए तैयार हैं। वो कहती हैं कि इस दुनिया को छोड़कर अब इस नई दुनिया में मैं अच्छा नाम भी कमाऊंगी और अच्छे पैसे भी। renee gracie कहती हैं कि रेसिंग की दुनिया में सीजनल पैसे मिलते थे, मतलब जब रेस होगी तब पैसे, जब रेस नहीं होगी तब कोई पैसे नहीं। काम भी कम होता था रेसिंग की दुनिया में, लेकिन अब PORN INDUSTRY में हर हफ्ते रेनी पच्चीस हज़ार डॉलर यानी कि अट्ठारह पॉइंट आठ आठ लाख रुपए कमा रही हैं, यानी महीने में लगभग पिचहत्तर से छिहत्तर लाख रुपए। ये और भी कुछ पोस्ट हैं जो renee gracie को लेकर ट्विटर पर डाली गई हैं। रेनी कहती हैं कि मैं इतनी जल्दी मोटर स्पोर्ट नहीं छोड़ती, लेकिन 2017 में उनको ड्रैगन रेसिंग से पाँच राउंड के बाद हटा दिया गया और इससे उनका मन जो वो ख़राब हो गया था और तभी उन्होंने सोच लिया था कि अब वो अपना काम बदलेंगी, यानी कि रेसिंग की दुनिया को छोड़कर अब वो किसी और इंडस्ट्री में अपना काम शुरू करेंगी। renee gracie ने अपनी एक वेबसाइट भी बनाई है। वो वेबसाइट का नाम अभी तक हमारे सामने नहीं आया है। जैसे ही उस वेबसाइट का नाम हमारे सामने आता है, हम आपको उसका लिंक इस वीडियो में डाल देंगे। renee gracie ने जो अपनी वेबसाइट बनाई है, वहाँ पर वो अपनी तस्वीरें और वीडियो के बदले पैसे चार्ज करती हैं। इस समय रेनी जितने पैसे कमा रही हैं, वो कहती हैं कि वो इतने पैसों से खुश हैं।
वो कहती हैं कि इन पैसों से अब वो हर सामान खरीदेंगी जो उनको चाहिए। रेनी ने बताया कि जब उन्होंने पोर्न इंडस्ट्री की तरफ अपना पहला कदम रखा था और अपना काम शुरू किया था तो वो काफ़ी हिचक रही थी, लेकिन पहले एक हफ्ते में जब उन्होंने 18.88 लाख रुपए कमाए तो उनको लगा कि इस इंडस्ट्री में पैसा भी है और न। तो हम सब ने देखा कि renee Gracie ने अपनी गरीबी के चलते अपना ये फैसला लिया है। अब इस फैसले के ऊपर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। और भी अपडेट के लिए जुड़े रहिए। Thanks for watching and keep supporting. जय हिंद।
वतन वतन मेरे आबाद रहे तू। मैं जहाँ रहूँ।